तो साथ ही हो Canera Bank account में अगर आपकी date of birth update नहीं हुई है आप कई बार apply कर चुके हो आप home भर के apply कर चुके हो आप online तरीके से apply कर चुके हो लेकिन अभी तक आपके account में आपकी date of birth update नहीं हुई है तो इसका reason क्या होता है आप कौन-कौन सी mistake करते हो क्या गलतियां करते हो जिससे कि आपके Canera Bank account की date of birth update नहीं हुपाती है आज हम खुलकर बात करने वाले हैं और इसके साथ हम ये भी बात करेंगे कि आप कैसे apply कर सकते हो बलको सही तरीके से जिससे कि आपकी date of birth पूरे तरीके से change हो जाए या update हो जाए वीडियो बहुत ज्यादा helpful होने वाली है इसलिए मे date of birth update करने के लिए कोई भी form fill किये हुए थे या फिर online तरीके से आप कोई भी request किये हुए थे लेकिन अभी तक आपके account में आपकी date of birth change नहीं हुई है update नहीं हुई है तो इसका reason क्या है आपने क्या mistake की होगी और आपका solution कैसे मिल सकता है आज की वीडियो में आपको proper बताने वाला हूँ मैं आज आपको like बताऊंगा और अगर आप वीडियो बहुत अच्छे से देखते हो शुरू से लेके end तक देखते हो तब जाके आपको आपको mistake भी समझ में आएगी और आप बहुत आसन तरीके से अपनी date of birth को update भी कर बापाऊगी तो वीडियो बहुत चले आपको यहाँ पर देखने के लिए मिला होगा क्या एक form यह form आपको फिल करना है क्योंकि इस form को फिल करके आपको आपकी bank branch में submit करना होता है तो यह form आपको कैसे फिल करना है कौन को से document लगेंगे चले इस पर बात कर लेते हैं तो यह form फिल आपको proper तरीके से basic information से फिल करना है जो कि आपको पासुक में दिया गया होगा तो और अपको नहीं पता तो आपको इतिकत निए इसको खाली छोड़ सकते हो फोन नमर मबायल नमर आपका जो भी है वो आप यह फिल कर दीजे मबायल नमर आपको फिल कर सकते हो बहुत प्रौपर तरीके से अगर आ अगर आपके खाते में कोई mail ID लगी हुई है तो फिल कर दीजिए, अदर्वाइस अब प्रेजेंट में जो इस्तमाल कर रहे हो, वही mail ID आप यहाँ पर फिल कर सकते हो, तो यह तो थी हमारी basic information जो हम फिल कर चुके हैं, चलिए अब बात करते हैं अपनी problem की, तो problem क्या है हमारी problem पहली वाले page पर आपको देखने के लिए नहीं मिल रही होगी, चलिए आते हैं सबसे दूसरी वाले page पर, तो यहाँ पर आपको दिखरा होगा बारवे नम्मर पर date of birth, दिखरा होगा date of birth, बी वाले option पर, date of birth आपको दिखरा होगा, date of birth not updated through proof of date of birth submitted on, देखिए date of birth मैं आपको बता देता हूँ, कि जब भी आप date of birth अपडेट करवाओगे, तो आपको कोई एक proof जरूरू देना पड़ेगा, कि भाई ये मेरी date of birth सही है, और इसकी basis पर, या इस document के basis पर, आप मेरी date of birth चेंज कर दीजिए, तो यहाँ पर आपन जो भी document पहले submit किया हूँ, जैसे आधर कार्ड दिया हूँ, आपने pen card दिया हूँ, driving license दिया हूँ, मतलब जिसमें आपकी date of birth सो हो रही हो, अगर आपने वो कोई document दिया हूँ, यहाँ तक कि high school की mark seat भी आपकी लग सकती है, तो अगर आपने वो दी है, तो आप यहाँ पर mention कर दीजिए, कि sir मैं इसके आधर पर अपने date of birth क्या करवाना चाहता हूँ, अपडेट करवाना चाहता हूँ, अगर आपका author card है, आधर कार्ड देट आपकी सही है, तो आप यहाँ पर author card लिख दीजिए, सीधी सी बात है, आधर कार्ड आप यहाँ पर लिख दीजिए, हमारे users होते हैं, यहाँ पर signature में mistake कर देते हैं, जल्दवाजी में कुछ भी signature कर दीए, फिर कहेंगे, sir मेरा form reject हो गया, क्योंकि आपके signature आपके system से match ही नहीं किया, अगर आपके signature मैच नहीं करते हैं, तो आपका form reject कर दिया जाता है, कोई भी operation आगे नहीं किया जाता है, सीदी सी बात है, आपको आपका आधार कार्ड लेकर आपके bank branch में पहले जाना है, और आपको आपके signature को verify करा लेना है, उसके बाद आपको सही signature यहाँ पर कर देना है, signature आपके complete हो गए, चलिए अब बात कर लेते हैं, इसमें document कौन कौन से लगेंगे, तो जिस भी proof पर, या आपको इस form के साथ ले लेना है, सीदी सी बात है, उस particular document की photocopy ले ले जिए, एक passbook की photocopy ले ले जिए, तीनों को attach करके आपको आपके bank account देना है, और कैनेक सर मेरी date of birth change कर दिए, 24 घंटे के अंदर आपकी date of birth change हो जाएगी, मैं आशा करता हूँ कि आज की वीडियो आपको